नमस्कार दोस्तों, बसपा सुप्रीमो मायावती से मुलाकात को लेकर चंद्रशेखर आजाद ने किया बड़ा खुलासा। साथ ही बहुजन समाज पार्टी के गिरते परफॉर्मेंस और बीएसपी सुप्रीमो मायावती को लेकर कही चंद्रशेखर आजाद ने इस इंटरव्यू में बड़ी बात। जी हां मित्रों, आप सभी को पता होगा कि नगीना से सांसद बने चंद्रशेखर आजाद लगातार, चाहे वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो या फिर आपको बता दें कि मेन स्ट्रीम मीडिया के चैनल हो, चंद्रशेखर आजाद छाए रहते हैं। सबसे ज़्यादा आपको बता दें कि नेताओं में से अगर टीवी चैनलों पर जो जिनके इंटरव्यूज वायरल होते हैं या आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा मीडिया जिन्हें तवज्जो देती है या सोशल मीडिया पर लोग सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, तो ऐसे नेता हैं भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आज़ाद। हाल ही में उन्होंने एक बड़े मीडिया संस्थान एएनआई को इंटरव्यू दिया। इस इंटरव्यू में उन्होंने अपनी पूरी जर्नी यानी कि पूरी शुरुआत से लेकर वो कैसे संघर्ष करके सांसद पद तक बैठे हैं, यह इसके बारे में बता रहे थे। लेकिन तभी पत्रकार के द्वारा जब चंद्रशेखर आजाद से सवाल किया गया कि क्या उन्होंने कभी बीएसपी सुप्रीमो मायावती से मुलाकात की है या मिलने की कोशिश की है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि जब चंद्रशेखर आजाद का मात्र संगठन ही था भीम आर्मी, 2020 में उन्होंने पार्टी बनाई थी। इससे पहले वो बहुजन समाज पार्टी को ही समर्थन करते थे। बीएसपी सुप्रीमो मायावती की ही पार्टी को वोट उनका परिवार और वो खुद किया करते थे, ऐसा चंद्रशेखर आजाद भी कहते हैं। उन्होंने यह भी कहा था कि उनके पिता भी जो है वामसेफ के कार्यकर्ता थे और उनका पूरा परिवार जो है बसपाई था, लेकिन जब से उन्होंने पार्टी बनाई है वो अलग से अपनी पार्टी चला रहे हैं। अब आज़ाद समाज पार्टी से वो सांसद हैं। उन्होंने कहा कि मैंने पहले बहुजन समाज पार्टी में रहकर भी काफ़ी ज़्यादा काम करने की कोशिश की, लेकिन मैं वो काम नहीं कर पाया, आखिरकार हमें पार्टी बनानी पड़ी। साथ ही साथ उन्होंने यह बात भी मानी कि उन्होंने बसपा सुप्रीमो मायावती से मुलाकात भी की थी।
समाज पार्टी में चेंज क्यों नहीं आ सका?
बहुजन समाज पार्टी जितना काम कर सकती थी, बहुत गिरा हास्य पे था समाज, जितना बहुजन समाज पार्टी उठा सकती थी उन्होंने उठाया। हमारे नेता माननीय काशीराम साहब ने और बहन जी ने जितना वो कर सकते थे किया।
आप मिले हैं उनसे?
किन से?
मायावती जी से?
जी।
यानी कि ये बड़ा खुलासा हुआ है कि चंद्रशेखर आज़ाद की पहले बीएसपी सुप्रीमो मायावती से मुलाकात हो चुकी है। बीएसपी में चंद्रशेखर आज़ाद काम भी कर चुके हैं, लेकिन जो चंद्रशेखर आज़ाद काम करना चाहते थे, सड़क की लड़ाई लड़ना चाहते थे, वो शायद बीएसपी में नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि आकाश आनंद जब उन्होंने सीतापुर में एक भाषण दिया और उस भाषण के बाद आकाश आनंद पर जब एफआईआर हुई तो बहन जी ने उन्हें उत्तराधिकारी के पद से हटा दिया। हालांकि उन्हें फिर से उत्तराधिकारी बना दिया गया है। तो चंद्रशेखर आज़ाद ने ये तमाम बातें कही। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि बीएसपी में मेरा अपमान हुआ है और बीएसपी में रहकर उन्हें आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा था। साथ ही साथ चंद्रशेखर आज़ाद ने यह भी बात बोली कि जो बहुजन मिशन है मैं ऐसा नहीं कह सकता कि बहन जी ने कुछ नहीं किया है। बहन जी ने बहुत कुछ समाज के लिए काम किया है। जो दबा कुचला समाज था हमारा, उसको आगे उठाने का काम किया
मैं वो बहुत बड़ी है, मैं उन पर टिप्पणी करता अच्छा नहीं लगता हूँ। वो बहुत बड़ी नेता है, उनका कद बहुत, आज भी राज भारतीय राजनीति में बहुत बड़ा है और हम सब लोग उनके बेटे समान हैं, हम लोग उनका बहुत सम्मान करते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि उनसे कहाँ मिस्टेक हुई है, लेकिन उन्होंने जितना किया इस उम्र के साथ उन्होंने बहुत किया, एक लंबा पीरियड उन्होंने किया है काम।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं समझता हूँ कि हमारी भी कुछ जिम्मेदारी है।
है। बहन जी ने पूरे जीवन भर अपना काम किया है, लेकिन अब उनकी उम्र हो चुकी है तो वे समाज के लिए उतना समय नहीं दे पा रही हैं। इसलिए अब हम उनके बेटे समान हैं, तो हम इस मिशन को आगे बढ़ाएंगे और यह मिशन आगे बढ़ेगा। इक्कीसवीं शताब्दी हमारी है। इस तरीके के चंद्रशेखर आजाद ने मीडिया में बयान दिए। उन्होंने कहा कि मैं बहन जी के बराबर का नेता तो नहीं हूँ, लेकिन बहन जी बहुत बड़ी हैं, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं आगे बढ़ाते चलें। पहले बाबा साहब आम्बेडकर, इसके बाद मान्यवर साहब कांशीराम और इसके बाद बहन जी ने यह मिशन चलाया। लेकिन अब चंद्रशेखर आज़ाद के साथ यह समाज समर्थन दे रहा है चंद्रशेखर आज़ाद को, तो चंद्रशेखर आज़ाद इसको आगे बढ़ाएंगे। इस तरीके की बात चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा बोली गई है। वो बहन जी का बार बार आपको बता दें कि कोई भी मीडिया चैनल हो, हर इंटरव्यू में सम्मान करते हुए नजर आते हैं और बहन जी पर भी कोई भी गलत टीका टिप्पणी चंद्रशेखर आज़ाद नहीं करते हैं। ना ही आकाश आनंद पर उन्होंने आज तक कोई टीका टिप्पणी की है गलत। बहन जी की जब कोई भी इंटरव्यू आप उठा के देख लीजिए जिसमें बहन जी को, बहन जी से रिलेटेड कोई भी सवाल अगर चंद्रशेखर आज़ाद से पूछा जाता है तो वो बहन जी की एक ही तारीफ करते हैं कि बहन जी बहुत बड़ी नेता हैं, हमें उनसे बहुत कुछ सीखने का, सीखने को मिला है और हम अब बहन जी के बाद हम काम करेंगे, हम इस मिशन को आगे बढ़ाएंगे, ऐसा चंद्रशेखर आज़ाद का कहना रहता है। जो भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी के कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वो बहन जी का सम्मान करते हैं। फिलहाल चंद्रशेखर आज़ाद पर आपकी क्या राय है, बहन जी को लेकर आप क्या सोचते हैं, कमेंट करें। आप अपनी कीमती प्रतिक्रिया जरूर दें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।